नमस्कार। मार्केट्स की इस वॉलेटिलिटी में आप लोगों का स्वागत है। मार्केट्स में ऐसी वॉलेटिलिटी जारी रहेगी। आप पिछले एक हफ्ते का व्यू देखिए, मार्केट्स में सडन स्विंग्स आ रहे हैं और दो दो सौ पॉइंट, ढाई सौ पॉइंट का up and down, gap up gap down opening के साथ हमें देखने को मिल रहा है। बट ओवरऑल बायस पॉजिटिव रख के काम किया होगा तो पैसा बना है। लास्ट एक वीक, एक वीक के अंदर हमने अच्छे खासे ऊपर में सत्रह दो सौ प्लस के लेवल देखे और अब वापस से सत्रह हज़ार के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। मेरे को ऐसा लगता है अभी चार्ट्स पे देखते हुए the immediate and major support for Nifty is placed at around 16,800 levels. 16,800 के आसपास निफ्टी का अच्छा खासा सपोर्ट लेवल है। कोई भी डिप आता है 50-100 पॉइंट का प्रेजेंट लेवल से तो लॉन्ग पोजीशंस इनिशिएट किया जा सकता है। जिन्होंने लॉन्ग पोजीशंस बना रखा है वो लोग पोजीशंस होल्ड करें। निफ्टी में अभी ऊपर में इमीडिएटली 17,150, 17,200 ये लेवल जैसे ही टूटेंगे तो 17,400 से लेकर 17,500 तक का मूव निफ्टी में हमें आने वाले दिनों में ऊपर में देखने को मिल सकता है। तो सपोर्ट्स को ध्यान में रखें, सपोर्ट्स को ध्यान में रखते हुए ट्रेड करें। एक अच्छा मूव अगले पांच से सात दिनों में निफ्टी में ऊपर की तरफ देखने को मिलना चाहिए। सोलह आठ सौ आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। Now when it comes to Bank Nifty, Bank Nifty is also showing good volatility. We have seen, uh, good swings in Bank Nifty too. Uh, Bank Nifty is quoting at around 36,000 levels. नीचे में जो बैंक निफ्टी का अभी सपोर्ट बनेगा पैंतीस पाँच सौ, thirty five, uh, five hundred and thirty five thousand levels, पैंतीस हजार के आसपास बनेगा। यहाँ पे इमीडिएटली ऊपर में thirty six three hundred, thirty six five hundred ये लेवल जैसे ही टूटेंगे, छत्तीस तीन सौ, छत्तीस पाँच सौ ये लेवल जैसे ही टूटेंगे तो थर्टी सेवन थाउजेंड से लेके थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक बैंक निफ्टी में ऊपर का मूव देखने को मिल सकता है। I think Bank Nifty should also give good up move in next couple of days. In next 1 week time horizon, we should see a good bounce back and pullback in Bank Nifty from present levels. Or if there is a dip of around 100 to 200 points from present levels, then that should be used as a buying opportunity. And on higher side, the targets can be 37,000 and 37,500 levels in next 4 to 5 days time horizon. And the support for Bank Nifty is placed at around 35,500 and 35,000 levels. जैसे कि हमने पहले भी कहा था, mid cap and small cap के अंदर अच्छा मूव देखने को मिलना चाहिए और वो मिल रहा है। लास्ट एक महीने से हमने ऑलमोस्ट हर वीडियो में कहा है कि निफ्टी, बैंक निफ्टी के साथ ज़्यादा मूव हमें मिड कैप और स्मॉल कैप में देखने को मिलेगा। अभी भी वो सेम व्यू कायम है। जब तक कोई सपोर्ट लेवल्स खास ब्रेक नहीं होते तब तक मिड कैप और स्मॉल कैप के काउंटर्स पे ध्यान रखिए, उनके अंदर एक अच्छा मूव अभी भी ऊपर की तरफ देखने को मिलेगा। स्टॉक स्पेसिफिक चाल आएगी, कभी कौन सा स्टॉक 5 से 10% ऊपर भागेगा तो कभी कौन सा स्टॉक 10 से 20% ऊपर भागेगा, और ये देखने को मिल रहा है और ये अभी और देखने को मिलेगा। मेरे को ऐसा लगता है कि आने वाले हफ्ते 10 दिनों के लिए या 15 दिनों के लिए आपको ऑटो सेक्टर पे ध्यान रखना चाहिए। ऑटो सेक्टर के अंदर एक अच्छी चाल है। TVS motor, Bajaj auto, Hero MotoCorp, Ashok Leyland, इन सब स्टॉक्स के अंदर एक अच्छा मूव ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा है और, और मिल सकता है। Reliance is very strong. Reliance की वजह से निफ्टी अभी तक होल्ड कर रखा है और रिलायंस के अंदर ब्रेकआउट है। 2800 का लेवल, 2800 लेवल्स अगर एक बार ऊपर में ब्रेक होते हैं सो आने वाले दिनों के अंदर we can see levels of around 2950, And 3000 levels. Bank Nifty में जैसे रिकवरी आएगा, so this time we should see a good move in HDFC and HDFC Bank. HDFC, HDFC Bank, both the counters are oversold. We feel जैसे बैंक निफ्टी में यह मूव स्टार्ट होगा एंड इस बारी HDFC और HDFC bank bank Nifty को ऊपर लेके जाएगा। तो HDFC bank पे आप लोग क्लोजली वॉच रखें। 1380 का लेवल जैसे ही क्रॉस होगा और उसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिलता है तो HDFC bank के अंदर 100 से 150 रुपए का मूव हमें ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है। When it comes to HDFC, HDFC भी लोअर लेवल से पुल बैक बाउंस बैक दिखा के थोड़ा सा पॉज ले रहा है। HDFC के अंदर भी जल्दी ऊपर का मूव देखने को मिल सकता है। जैसे HDFC के अंदर ऊपर में 2270 के लेवल ब्रेक होंगे तो 100 से 150 रुपए का मूव हमें HDFC के अंदर भी देखने को मिल सकता है। आई थिंक आज की वीडियो में इतना ही। सुनने के लिए, देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, bye bye, take care.